नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point channel में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप उत्तर प्रदेश पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं तो यह वीडियो आप सभी के लिए है। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे उत्तर प्रदेश पुलिस कैसे बन सकते हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए शैक्षिक योग्यता क्या है, उम्र सीमा क्या है, लंबाई, दौड़, सीना, इन सभी के बारे में आपको बताएंगे। और साथ में दोस्तों इसका एग्जाम पैटर्न क्या है और परीक्षा ऑनलाइन या ऑफलाइन होती है, इन सभी के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस बनने के लिए शैक्षिक योग्यता क्या है इसे देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस बनने के लिए शैक्षिक योग्यता बारहवीं पास होना अनिवार्य है। यदि आप ट्वेल्थ पास हैं तब आप उत्तर प्रदेश पुलिस में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ में दोस्तों लंबाई और उम्र का भी प्रावधान किया गया है। लंबाई की बात करें दोस्तों तो जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, जो पुरुष वर्ग में आते हैं, उनके लिए लंबाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर निर्धारित किया गया है और महिला वर्ग में लंबाई एक सौ बावन सेंटीमीटर निर्धारित किया गया है, जो कैंडिडेट जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी से आते हैं। इसके साथ में दोस्तों एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, जो पुरुष वर्ग में आते हैं, उनके लिए लंबाई 160 सेंटीमीटर निर्धारित है और महिला वर्ग के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर निर्धारित है। यहाँ पर दोस्तों शैक्षिक योग्यता ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है, लंबाई आपको बता दिया गया। इसके बाद दोस्तों उम्र यहाँ पर देखेंगे। उम्र दोस्तों पुरुष वर्ग में देखेंगे तो जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं इनके लिए 18 से 22 वर्ष उम्र निर्धारित है और महिला वर्ग के लिए 18 से 25 वर्ष उम्र निर्धारित है, जो कैंडिडेट जनरल कैटेगरी से आते हैं। इसके साथ में ओबीसी, एससी और एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, जो पुरुष वर्ग से आते हैं, इनके लिए 18 से 27 वर्ष उम्र निर्धारित है और महिला वर्ग के लिए 18 से 30 वर्ष उम्र निर्धारित है, जो ओबीसी, एससी और एसटी कैटेगरी से आते हैं। देखिए दोस्तों, यदि आपकी उम्र भी ठीक है और लंबाई भी आपकी ठीक है और आप ट्वेल्थ पास हैं, तब आप उत्तर प्रदेश पुलिस का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे दोस्तों देखेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस का फॉर्म अप्लाई करने के बाद इसके आगे की प्रक्रिया क्या होती है। तो सबसे पहले दोस्तों उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए रिटन एग्जाम होता है। लिखित परीक्षा सबसे पहले होती है और यह लिखित परीक्षा ऑफलाइन मोड पर होती है और प्रश्न जो होते हैं वह बहुविकल्पी टाइप के पूछे जाते हैं और प्रश्नों की संख्या कुल 150 होती है। 150 प्रश्न पूछे जाते हैं, 300 अंकों का पूर्णांक होता है और प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होता है और समय दोस्तों दो घंटे का दिया जाता है। दो घंटे में आपको 150 प्रश्न हल करना होता है और एक बटा चार का इसमें निगेटिव मार्किंग भी होता है। ठीक है, तो इसे आप लोग ध्यान से समझते हुए देखते हुए चलिए। इसमें दोस्तों कुल चार विषयों से प्रश्न पूछा जाता है। कौन-कौन से विषय हैं?
सामान्य ज्ञान से दोस्तों अड़तीस प्रश्न पूछा जाता है और संख्यात्मक और मानसिक क्षमता से अड़तीस प्रश्न होता है और मानसिक अभिरुचि एवं तार्किक क्षमता से सैंतीस प्रश्न पूछा जाता है और सामान्य हिंदी से सैंतीस प्रश्न पूछा जाता है। इस प्रकार से कुल 150 प्रश्न पूछे जाते हैं। दो घंटे का समय दिया जाता है और एक बटा चार का निगेटिव मार्किंग होता है। रिटन एग्जाम में जितना ज्यादा अंक आप लाते हैं उतना ही सिलेक्ट होने का चांस बढ़ जाता है। रिटन एग्जाम के बाद दोस्तों क्या होता है इसे भी आप लोग देख लीजिए। इसके बाद दोस्तों नाप तौल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। यहाँ पर दोस्तों नाप तौल में सबसे पहले लंबाई चेक होती है। लंबाई में आप देखेंगे जनरल, ओबीसी, एससी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, जो पुरुष वर्ग से आते हैं, उनके लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर लंबाई होना अनिवार्य है और महिला वर्ग के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर लंबाई होना अनिवार्य है, जो कैंडिडेट जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी से आते हैं। इसके बाद दोस्तों एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं, जो पुरुष वर्ग से आते हैं, उनके लिए 160 सेंटीमीटर लंबाई अनिवार्य है और महिला वर्ग के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर लंबाई अनिवार्य है। इसके बाद दोस्तों चेस्ट मापा जाता है, पुरुष वर्ग का चेस्ट मापा जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए मिनिमम उन्यासी सेंटीमीटर चेस्ट होना अनिवार्य है और 5 सेंटीमीटर फुलाने के बाद चौरासी सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। और एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए मिनिमम चेस्ट 77 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है और 5 सेंटीमीटर फुलाने के बाद बयासी सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। 5 सेंटीमीटर का फुलाव अनिवार्य होता है। और महिला वर्ग का दोस्तों वेट चेक होता है, वेट मिनिमम 40 केजी होना चाहिए। महिला वर्ग के लिए वेट मिनिमम 40 केजी होना चाहिए, 40 केजी से कम वेट नहीं होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों माप तौल के बाद फिजिकल टेस्ट होता है। फिजिकल टेस्ट में आप देखेंगे पुरुष वर्ग के लिए 4.8 किलोमीटर रनिंग अनिवार्य है, 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर दौड़ना होता है। और महिला वर्ग के लिए 2.4 किलोमीटर रनिंग अनिवार्य है, 14 मिनट में 2.4 किलोमीटर दौड़ना होता है। फिजिकल टेस्ट दोस्तों क्वालिफाइंग नेचर का होता है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद दोस्तों मेडिकल के लिए फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की जाती है। मेरिट लिस्ट में जिसका नाम आ जाता है उसका मेडिकल कराया जाता है और उसके बाद सिलेक्शन हो जाता है। तो दोस्तों ये उत्तर प्रदेश पुलिस में भर्ती होने की पूरी प्रक्रिया है। इसके अलावा भी आपके मन में कोई डाउट हो तो कमेंट में आप लोग जरूर पूछिए। वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। अब आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।